हेलो एवरीवन, फिर से मैं आप लोगों के लिए एक नया टॉपिक लेकर आया हूँ, Fungus, जिसे हम Fungi भी कहते हैं। देखिए Fungus क्या होता है, पूरे नोट्स में आपने आ, मैंने प्रोवाइड किया, आप अच्छे से समझिएगा, मैं आपको एक एक चीज़ें एक्सप्लेन करूँगा। सबसे पहले मैं डिस्कस करूँगा Introduction of fungi क्या होती है, then morphological classification of fungus, मतलब किस तरह की वो दिखाई देती है, बनावट के आधार पर मैं आपको डिस्कस करूँगा कि Fungus की कैसे होती है। Classification based on spors, देखो स्पोर्स के बेसिस पे मैं आपको डिस्कस करूँगा Fungus कितने टाइप की होती है। Classification based on disease, disease के ऊपर बीमारियों के आधार पर क्लासिफिकेशन क्या होती है। Superficially Mycose क्या होती है, Subcutaneous Mycose क्या होती है, Systemic Mycose क्या होती है, ये चीज़ें हम लोग देखेंगे। एक इसमें Deep Mycose आती है, मैं आपको आगे डिस्कस करूंगा। तो पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं चाहता हूँ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कर लीजिए, बहुत मेहनत से आप लोगों के लिए प्रिपेयर की है। सो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आप लोग बहुत अच्छे से वीडियो देख रहे हो, समझ रहे हो चीज़ों को, मैं अपनी तरफ से पूरा कर पा रहा हूँ। अगर कोई रहता है तो आप मुझे डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट दिया हुआ, वहाँ से आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं हम आज का टॉपिक, Introduction of fungus. सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करूंगा Fungus का इंट्रोडक्शन क्या होता है। Study of fungi is called mycology. देखो Fungus की स्टडी को हम बोलते हैं mycology. माइको मतलब होती है मशरूम, लॉजी मतलब स्टडी, Fungus की स्टडी करने को mycology कहा जाता है। All fungi are eukaryotic. देखो दो तरह की सेल होती है, एक होती है प्रोकैरियोटिक, एक होती है यूकैरियोटिक। यूकैरियोटिक प्रोकैरियोटिक का मतलब पता है, यूकैरियोटिक का मतलब होता है मल्टीसेलुलर सेल होती है, बहुत सारी कोशिकाएं इनमें पाई जाती है, यूकैरियोटिक सेल से यूनिक सेल है ये। All fungi are aerobic nature. अच्छा एरोबिक का क्या मतलब होता है, देखो ऐसी Fungus जो कि ऑक्सीजन की उपस्थिति में ही ग्रो करे, है ना, वो ऑक्सीजन की उपस्थिति में ही जिंदा रह सकती है, उसे मैंने बोला है aerobic fungi. Fungus may be divided by asexual process and also divided by sexual process. देखो दोनों तरह की प्रोसेस पाए, देखो बैक्टीरिया वायरस सब सब तरह डिवाइडेड होती है, एक से दो, दो से चार बनती है। इसी तरह से जो हमारी Fungus है, ये Fungus जो डिवाइड होती है ना, एसेक्सुअली भी हो सकती है और सेक्सुअली भी हो सकती है, दोनों तरह की प्रोसेस में होती है। Fungi में भी यूनिसेलुलर और Fungus में भी मल्टीसेलुलर। जो Fungus होती है आपकी, ये या तो यूनिसेलुलर होगी या ये मल्टीसेलुलर हो सकती है, दोनों तरह की कोशिकाएं। यूनिसेलुलर मतलब एक कोशिकीय, मल्टीसेलुलर मतलब कि बहुत सारी कोशिकाएं इसमें पाई जाती है। नेक्स्ट पेज पे बढ़ता हूँ, अगर आपको क्लियर होगा। Study of fungus called mycology. All fungi are eukaryotic, all fungi are aerobic nature. Aerobic का मतलब होता है जो कि ऑक्सीजन की प्रेजेंस पे ग्रो करे। Fungi may be divided in asexual process और सेक्सुअल प्रोसेस, दोनों की तरह की प्रोसेस पाई जाएगी। और Fungi में ऑल्सो यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर। ठीक है, नेक्स्ट पेज पे बढ़ते हैं अपन।
Morphological classification of fungus, दिखावट बनावट के आधार पर Fungus को कैसे डिवाइड किया गया है। According to the morphology fungi are divided into four type या फोर ग्रुप, चार भागों में विभाजित किया गया है Fungus को, किसके आधार पर? उसकी बनावट के आधार पर। देखिए मोल्ड सबसे नंबर वन पे आता है मोल्ड। देखो Fungus में नाम बहुत कंफ्यूजिंग है, तो आप लोग जो इनके नाम है वो थोड़ा अच्छे से याद रखिएगा ना, एक दो बार पढ़ोगे आप इजीली याद हो जाएगा, आपको माइंड में फिक्स हो जाएगा वो। मोल्ड, मोल्ड के बाद आता है यीस्ट, यीस्ट के बाद आता है यीस्ट लाइक Fungi, उसके बाद आता है Dimorphic fungi. ठीक है, फिर से रिपीट करता हूँ, mould, mould, yeast, yeast like fungi और Dimorphic fungi. ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, आप चारों टाइप याद रखना, मैं आपको वन वन करके एक्सप्लेन करता हूँ। सबसे पहले हम लोग देखेंगे मोल्ड एक्चुअल में होता क्या है, मोल्ड का क्या मतलब होता है। देखिए, the body of mould contain of big filamentous cell. एक लाइन समझो मैं आपको पूरा। द बॉडी ऑफ मोल्ड, जो मोल्ड Fungus है उसकी जो बॉडी है बिग फिलामेंट से बनी होती है। फिलामेंट मतलब जैसे उंगली जैसे स्ट्रक्चर नहीं नहीं कहे, शाखा हो जैसे, ब्रांचेस जैसे, जैसे पेड़ की छोटी छोटी टहनियाँ निकली रहती है, इस तरह से ये निकला हुआ है इसमें। ठीक है, तो फिलामेंटस सेल होती है। These filamentous are attach together which is called hyphae. ये सारे फिलामेंटस शेप आपस में एक दूसरे से अटैच होते हैं, जिसे अपन कहते हैं हाइफे। जो ये निकल रहे हैं इसकी उंगली जैसे, इसके एक डाल ये मेन मेन डाल ये है और इससे ये टहनियाँ निकली हुई है, टहनियाँ टाइप की, इसे मैंने क्या बोला, हाइफे बोला है। फिर से रिपीट करता हूँ, देखना, मोल्ड को समझने की कोशिश करना। The body of mould consist big filamentous cell, बड़ी फिलामेंटस सेल है जो कि आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, काई के थ्रू, हाइफे के थ्रू, हाइफे कहेंगे इनमें। ठीक है, नेक्स्ट लाइन देखिए, हाइफे मे बी सेप्टेड और may not be septated, may may be septated, may not be septated. Septate और एसेप्टेड का क्या मतलब हो रहा है वो समझिए। देखो सेप्टेड, देखो ये फिलामेंटस शेप है, ठीक है फिलामेंटस शेप, बट बीच में जो ये सेप्टम दिखाई दे रहा है, ये डिवीजन, ये स्टॉप जो बन रहा है ब्लैक ब्लैक, इनको मैंने कहा है सेप्टेड। ये हाइफे है, हाइफे या तो सेप्टेड होंगे या एसेप्टेड होंगे या नॉन सेप्टेड। नॉन सेप्टेड मतलब ये से देखो बीच में डिवीजन इसमें नहीं है, ये नॉन सेप्टेड है। ठीक है, इसे बोलूँगा सेप्टेड, इसे बोलूँगा non septate. This is multiply multiple nuclear. देखो इसके पास बहुत सारे न्यूक्लियस है, एक दो तीन, मल्टीपल न्यूक्लियर मतलब बहुत सारे न्यूक्लियस इसके पाए गए। देखो फिर से रिपीट करता हूँ, the body of mould consist of big filamentous, बहुत सारे बड़े बड़े फिलामेंटस होते हैं। This filamentous are attach together, एक दूसरे से अटैच रहते हैं बाय हाइफे। ये उंगली जैसे स्ट्रक्चर हाइफे, ये हाइफे सेप्टेड भी हो सकते हैं और नॉन सेप्टेड। सेप्टेड मतलब ये बीच में डिवाइड है, सेप्टेड बोला है। नॉन सेप्टेड जिनकी ये नीचे वाला स्ट्रक्चर देखिए, इसमें कोई सेप्टम नहीं है। This is multiple nuclear, इसके पास मल्टीपल न्यूक्लियर होता है, बहुत सा मल्टीपल न्यूक्लियर मतलब बहुत सारे न्यूक्लियस इसके पास पाए जाते हैं। नेक्स्ट पेज पे बढ़ते हैं हम लोग। एग्जाम्पल ऑफ मोल्ड, मोल्ड का क्या एग्जाम्पल है? डर्मेटोफाइटोसिस, याद रखना एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है। डर्मेटोफाइटोसिस, डर्म मतलब स्किन, फाइटोसिस मतलब उसकी स्पीसीज, ऊपरी स्किन, रिंग वॉर्म सबने देखा होगा आपके हाथों पे इन पे रिंग पड़ जाते हैं, वो रिंग वॉर्म होता है, ठीक है। पेनिसिलियम एक एग्जाम्पल है इसका, एस्परजिलम, ये तीन एग्जाम मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, डर्मेटोफाइटोसिस, पेनिसिलियम और एस्परजिलम। नेक्स्ट पेज पे बढ़ते हैं यीस्ट। अब ये यीस्ट क्या होती है? This is round to oval unicellular fungi, ठीक है। अभी अपन ने मोल्ड समझी थी कि मोल्ड कैसी होती है, मोल्ड जो थी मोल्ड कैसी थी हमारी, जो मोल्ड थी वो ऐसे फिलामेंटस शेप में थी, बट जो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि जो यीस्ट होती है, यीस्ट हमेशा ओवल और गोल शेप पे होती है। This is round to uni oval unicellular fungi. अब वो मल्टी सेलुलर थी मोल्ड, बट ये कैसी है, ये एक प्रकार की यूनिसेलुलर सेल है। यूनिसेलुलर का मतलब एक कोशिकीय सेल है। It is reproduce by budding process. देखो ये एक है, इसको एक से दो बनना है तो आगे इसमें एक बड निकाला, ये दोनों अलग अलग हो जाएंगे, इसे बोलते हैं budding process. It show a creamy and mucoid colony. देखो कल्चर मीडियम जब कल्चर करेंगे तो क्रीमी चिपचिपी हल्की सी म्यूकोइड कॉलोनी ये शो करता है। इसका एग्जाम्पल क्या हो सकता है? इसका एग्जाम्पल है क्रिप्टोकोकस नियोफॉर्मन्स, ठीक है। एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है, आप याद रखना, क्रिप्टोकोकस नियोफॉर्मन्स। नेक्स्ट पेज पे बढ़ता हूँ। अब देखो यीस्ट लाइक Fungi क्या है। यीस्ट तो है, मतलब ये तो यीस्ट तो है, पर इसके जैसे दिखने वाली Fungus है वो खाली। देखो this fungi looking like as yeast but it grow chain like budding. Chain like chain बनाएगी। देखो बड तो है पर बड से एक और बड जुड़ गया, एक और बड जुड़ गया, ये चेन बना ली इसने, तो ये चेन चेन टाइप में हो गया। इसका एग्जाम्पल क्या हो सकता है? इसका example simple Candida albicans. Candida albicans is most important example of yeast का इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, याद रखना Candida. Classification based on spores. आप देखो इसे थेलो Taxonomical classification भी कहते हैं। स्पोर्स के आधार पर सेक्सुअल स्पोर है या एसेक्सुअल स्पोर है, इस आधार पर मैं डिवाइड करूंगा। चार टाइप में डिवाइड होंगे ये। Number one Zygomycetes, Ascomycetes, Basidiomycetes and Deuteromycetes. Zygomycetes, Ascomycetes, Basidiomycetes, Deuteromycetes, चार इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, आप याद रखना। ये चार टाइप होते हैं, इनको एक एक करके मैं एक्सप्लेन करता हूँ। सबसे पहले आते हैं जाइगोमाइसिटीज के ऊपर। It has a non septate hyphae. देखो इसके पास हाइफे तो है, फिलामेंटस है, पर कैसे नॉन सेप्टेड, इसमें सेप्टम नहीं पाया गया है। It has sexual spore as well as asexual spore. दोनों प्रकार के स्पोर्स क्या होते हैं ये समझो। स्पोर्स कुछ नहीं, जो बैक Fungus है इसको डिवाइड करने के लिए स्पोर्स बने हुए, फिर स्पोर्स निकलेंगे दूसरे फंगल बनेगी, फिर स्पोर्स निकलेंगे तीसरे फंगल बनेगी, इस टाइप से। तो इसमें सेक्सुअल स्पोर्स भी है, एसेक्सुअल भी है। सेक्सुअल में क्या होगा देखो मैं बताता हूँ आपको, वन मिनट। ये एक स्पोर है और ये एक स्पोर है, दो स्पोर है। सपोज दैट ये सेक्सुअल स्पोर है, ये एसेक्सुअल स्पोर है। अब देखो ये एसेक्सुअल स्पोर दूसरे स्पोर से रिएक्शन करके नए स्पोर बनाएगा, पर ये खुद की बॉडी को दो भागों में ही तोड़ देगा। इसमें सेक्सुअल का मतलब होता है जिसमें अदर पेरेंट्स की इन्वॉल्वमेंट रहे, उसे बोलते हैं सेक्सुअल स्पोर, और ये होता है एसेक्सुअल स्पोर्स, ठीक है। Sexual spore is called, sexual spore को क्या बोलेंगे, जाइगोस्पोर। जो इसमें सेक्सुअल स्पोर पाया गया है उसका नाम है zygospore. Asexual spore is called sporangium spore. देखो दो तरह के स्पोर्स पाए गए थे, एक सेक्सुअल स्पोर, एक एसेक्सुअल स्पोर। सेक्सुअल स्पोर का जाइगोस्पोर कहते हैं, एसेक्सुअल स्पोर को स्पोरेंगियम स्पोर्स कहेंगे हम। नेक्स्ट पेज पे बढ़ते हैं एस्कोमाइसिटीज। अब ये एस्कोमाइसिटीज क्या होता है, it has septate hyphae. Septate मतलब जिसमें डिवीजन है, देखो बीच में डिवीजन दिखाई दे रहे हैं इसमें, ये सेप्टेड हाइपे है इसमें, ठीक है। This fungi has sexual spores होता है ओनली। सेक्सुअल स्पोर्स का नाम होता है एस्कोस्पोर्स। क्या नाम है, ascospore is a most important name. Next page पे बढ़ते हैं बेसिडोमाइटोसिस। बेसिडोमाइटोसिस मतलब बेसिडोमाइसिट मतलब क्या होता है समझो, it has a septate hyphae. देखो जो आपने मशरूम देखी है, मशरूम, वो मशरूम एग्जांपल है बेसिडोमाइसिटीज का, ठीक है। बेसिडोमाइसिटीज का example, this is fungal has sexual spore, इसके पास ओनली सेक्सुअल स्पोर्स होता है, उसका नाम होता है बेसिडोस्पोर। जाइगोस्पोर के पास जाइगोस्पोर, बेसिडोस्पोर के पास बेसिडोस्पोर्स होता है, ठीक है। नेक्स्ट पेज पे बढ़ते हैं हम लोग। अब देखो ड्यूटेरोमाइसिटीज क्या होता है। Deuteromycetes it has a septate hyphae. Septate hyphae मतलब बीच में डिवीजन होगा। अननोन स्पोर, जो ड्यूटेरोमाइसिटीज है इसके स्पोर्स अभी खोजे नहीं गई है, इस पर रिसर्च चल रही है अभी भी, ठीक है। नेक्स्ट पेज पे बढ़ते हैं, classification of fungus based on disease के ऊपर। Based on the disease fungus are classified into three type. तीन प्रकार की होती है बीमारियों के आधार पर, superficially mycose, subcutaneous mycose, systemic mycose. और देखिए सबसे पहले सुपरफिशियली माइकोस क्या होती है। Superficially mycose this is a type of fungal effect superficially infection, जो कि स्किन के सुपरफिशियली इन्फेक्शन करे। It affect skin, hair, nail, mucosa. देखो ये रिंग वॉर्म दिखाई दे रहा है यहाँ पे डायग्राम में आपको, ये स्किन पे चेहरे के ऊपर ऐसे रिंग वॉर्म कहीं ना कहीं आपको भी हुआ होगा, तो इसे रिंग वॉर्म कहा है। ये किसके एग्जाम्पल है, सुपरफिशियली माइकोस का है। एग्जाम्पल देख लीजिए कौन सी बीमारी का, डर्मेटोफाइटोसिस। डर्मेटोफाइटोसिस इस Fungus का नाम है जो कि आपकी स्किन के ऊपर इन्फेक्ट करती है superficially. Next मेलासीजिया फुरफुर, मेलासीजिया फुरफुर भी आपको स्किन पे इन्फेक्शन करती है सुपरफिशियली। अब देखिए मैं आपको नेक्स्ट बताता हूँ सबक्यूटेनियस माइकोस क्या होता है। This is type of fungal are transmitted by soil and it mainly affect a tissue. ये किसके थ्रू ट्रांसफर होती है? सबक्यूटेनियस सोइल, मिट्टी के थ्रू। और ये किसको इफेक्ट करती है? टिश्यू इन्फेक्शन करती है, स्किन के अंदर जो सॉफ्ट टिश्यू होता है। एग्जाम्पल है इसका माइसीटोमा। देखो यहाँ पे डायग्राम दिया हुआ है। सबसे पहले क्या हुआ, सोइल में या फिर स्टूल जो पोटी वगैरह थे उसमें ये Fungus पाई जाती है सबक्यूटेनियस माइसीटोमा। अब इस माइसीटोमास को क्या करा, इंसेक्टेड जो की, कीड़े वगैरह मक्खी वगैरह ने खाया, फिर इसने पैरों पे काटा, फिर पैर की हालत ये हो गई, क्योंकि टिश्यू यहाँ से ट्रांसफ़र हुआ Fungus यहाँ पे, और फिर हम, ठीक है, इस टाइप से ये ट्रांसफ़र होती रही है। नेक्स्ट पेज पे बढ़ते हैं हम लोग, Systemic mycose. अब देखो सिस्टेमिक माइकोस क्या होती है। Systemic mycose transfer by inhalation process. Inhalation मतलब डायरेक्टली निगल जाना वाली। It is mainly affect internal part of body, central nervous system. C N S का मतलब होता है central nervous system, heart, bone and many internal organ. Systemic अंदर इन्फेक्ट करती है इस टाइप से। देखो <clears throat> अंदर गई इन्फेक्ट, और इसमें देखो डायग्राम में जब जब अपन माउथ से इनको बाहर रिलीज करेंगे तब ये पक्षियों को भी हार्म पहुंचाती है, ठीक है। एग्जाम्पल देख लीजिए सिस्टमिक माइकोस का, Cryptococcus. Cryptococcus is the most important example. Histoplasmosis भी एक एग्जाम्पल है, और ब्लास्टोमाइकोसिस ये भी एक एग्जाम्पल होता है सिस्टमिक माइकोस का। Thank you for watching Indian medical lecture. अगर आपको समझ में आया हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स में आपका फीडबैक जरूर दीजिए। और यार आप लोग चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर वक्त आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं इसी तरह मेडिकल से रिलेटेड इजी लैंग्वेज में बहुत सारे वीडियो डालता रहता हूं। और अगर किसी चीज़ के नोट्स चाहिए मेडिकल से related, nursing, paramedical, anything student, आप मुझे यहाँ पे नंबर दिए हुए, डिस्क्रिप्शन पे मेरे नंबर दिए हुए, वहाँ से आप मुझे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हो। Thank you for watching Indian medical lecture.